हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. शुरुआत करते हैं हमारे मिड सेशन टेस्ट सीरीज के टेस्ट नंबर आठ की, जिसमें टॉपिक कवर होंगे modern physics, error measurement, electronics, electromagnetic wave and principle of communication. तो इसमें हम बात करते हैं पैराग्राफ वन। इसमें आपको गिवन है कि energy of 68.0 electron volt is required to excite a hydrogen atom, hydrogen like atom from its second orbit to third orbit, है ना। न्यूक्लियर चार्ज जो है वो Z E, मतलब Z उसका एटॉमिक नंबर है। तो आपको बताना उसका एटॉमिक नंबर क्या होगा, है ना। बिल्कुल सिंपल सा कंसेप्ट है। देखो यहाँ पे ये n equals to one, two और थ्री। टू से थ्री के बीच में आप जो एनर्जी देते हो एक्साइटेशन के लिए, वो कितनी देते हो, जो उनका एनर्जी डिफरेंस होता है वो। तो डेल्टा ई जो हो जाएगा वो हो जाएगा E three minus E two, क्या हो जाएगा minus E naught Z square by three square minus of E naught Z square by two square. तो ये कितना हो जाएगा आपके पास thirteen point six Z square one by four minus one by nine, और ये कितना दिया आपको सिक्सटी एट। देखो ये सिक्सटी एट जो है ना थर्टी पॉइंट सिक्स से पांच बार कट जाएगा, है ना। और ये कितना आ जाएगा आपके पास Z square five by thirty six that is five. तो इससे z कितना, z square कितना आएगा थर्टी सिक्स, तो z कितना आ जाएगा सिक्स आ गया। तो इसका मतलब जो एटॉमिक नंबर होगा वो कितना होगा सिक्स होगा। बिल्कुल सिंपल से कंसेप्ट है तो। इसका बाद अपन आते हैं इसी के पैराग्राफ के सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन में आपको बताना है कि अगर आप उसी इलेक्ट्रॉन को ग्राउंड से इनफाइनाइट तक भेजना चाहते हो तो आपको कितनी एनर्जी का फोटोन उस पर इंसिडेंट करवाना पड़ेगा। तो सबसे पहले अपन क्या करते हैं, इसकी ग्राउंड एनर्जी लिखते हैं। ग्राउंड स्टेट में एनर्जी क्या हो जाएगी E naught Z square by one square, यानी कि थर्टीन पॉइंट सिक्स है ना इसकी वैल्यू। तो जेड स्क्वायर यानी कि एक का स्क्वायर, सॉरी छह का स्क्वायर है ना, छत्तीस इंटू थर्टीन पॉइंट सिक्स है ना, ये आ जाएगा। अब ये तो आपकी एनर्जी आ जाएगी। अब आप क्या करोगे, इसी से आपको ये बताना है कि फोटोन कितना देना पड़ेगा। देखो फोटोन आपको उतना ही देना पड़ेगा। यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन उसकी एनर्जी नेगेटिव है ना, मतलब इतनी एनर्जी आप फोटोन के थ्रू इसको सप्लाई कर दो तो ये जो इलेक्ट्रॉन है वो आराम से इनफाइनाइट तक चला जाएगा, है ना। तो उसके लिए जो एनर्जी ऑफ फोटोन है वो उतनी होनी चाहिए जितना इसको रिक्वायर्ड है इनफाइनाइट पे जाने के लिए। इनफाइनाइट पे जाने के लिए उतनी एनर्जी देनी पड़ती है जितनी यहाँ पे माइनस में है, है ना। मतलब टोटल एनर्जी जीरो करनी पड़ेगी ना। तो एनर्जी ऑफ फोटोन जो है वो कितना होना चाहिए, जिन दो एनर्जी लेवल के बीच में आप भेजना चाह रहे हो उनका डिफरेंस, है ना। तो ये कितना हो जाएगा, zero minus thirty six into thirteen point six electron volt, minus में आएगा ना ये, तो ये हो जाएगा twelve thousand four hundred divide by lambda electron volt into angstrom, ये हो जाएगा thirty six into thirteen point six electron volt से ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट कटेगा, तो आपके पास लैम्डा कितना आ जाएगा, twelve thousand four hundred छत्तीस इंटू थर्टीन पॉइंट सिक्स एंगस्ट्रॉम, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा इस केस में, देखो 36 से आप जब इसको कैंसिलेशन करोगे ना, तो अब आप तो को देखो यहाँ पे ऑप्शन देखना है, ऑप्शन देखो तो ये ऑप्शन जो ऑलमोस्ट सेम वैल्यू के साथ तो सेम ही, खाली आपको पावर चेक करनी है ना। तो देखो 36 इंटू थर्टीन है ना, 36 इंटू थर्टीन कितना होता होगा, ऑलमोस्ट ही होता होगा अपने पास थर्टी सिक्स और दस हो जाएगा तीन सौ साठ, उसमें लगभग आप एक सौ बीस और जोड़ दो लगभग फोर एट्टी के आसपास आएगा, है ना। फिर एक जीरो को आप कैंसिल कर दो, तो बारह सौ चालीस में अगर आप फोर्टी एट का डिवीजन करोगे तो ऑलमोस्ट कितनी बार कटेगा, पच्चीस के आसपास आंसर आएगा, तो आपका आंसर बन जाएगा सेकंड ऑप्शन। ओके, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना एग्जैक्ट कैलकुलेशन नहीं करनी है, यहाँ पे आपको अप्रोक्सीमेशन करना है जो कि काफी काम आता है एग्जाम में इस तरह के ऑप्शंस में सेलेक्ट करने में। ओके, तो आपका सेकंड आंसर आ जाएगा इसका। कोई कंफ्यूजन बेटा एक बार नोट करें यहाँ तक। उसके बाद आते हैं हम हमारे सेकंड क्वेश्चन पे। बच्चों अगला पैराग्राफ आता है, इसमें आपको एक मोनोक्रोमेटिक लाइट को जिसकी वेवलेंथ और इंटेंसिटी गिवन है, इसको आपने एक सरफेस जिसका एब्जॉर्प्शन कोएफिशिएंट पॉइंट एट है उस पर डाला है, वर्क फंक्शन one point six electron volt है। तो आपसे पूछा है कि इलेक्ट्रॉन की जो इमिशन की मैक्सिमम रेट है पर मीटर स्क्वायर के लिए क्या होगी। देखो सिंपल सी बात है, जितने फोटॉन्स आप डाल रहे हो, पहली बात तो सारे एब्जॉर्ब होंगे नहीं, केवल पॉइंट एट टाइम्स एब्जॉर्ब होंगे। तो हम ये बोल सकते हैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो इमिट होंगे वो क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ फोटोन का पॉइंट एट टाइम्स। ये बात तो समझ में आ रही है ना आपको कि जितने भी फोटॉन्स आएंगे उसका पॉइंट एट टाइम्स ही इमिट होगा, ठीक है। अब देखो पावर क्या लिखते हैं अपन, पावर होता है इंटेंसिटी इनटू एरिया, है ना, या इंटेंसिटी को अपन कैसे लिखते हैं, इंटेंसिटी को अपन लिखते हैं power divide by area. Power को आप क्या लिखोगे, number of photon into energy of photon divide by area, ठीक है, और टाइम के साथ भी डिवाइड कर देंगे, है ना। पावर बेसिकली जूल पर सेकंड होता है ना। तो इससे मेरे पास एन बाई ए और इसको लिखेंगे एच सी बाई लैम्डा और इसको टी। तो इससे मेरे पास एन बाई ए की वैल्यू क्या आएगी, देखो एन बाई ए क्या है, number of photon per unit area per unit time, क्या आ जाएगा I lambda upon H C. तो इसको यहां लिख दो I lambda upon H C. ये एन फोटोन का मतलब यही तो है ना, number of photons incident per unit time per unit area, है ना। वैसे पर यूनिट एरिया नहीं होता, पर पर यूनिट एरिया भी अपन साथ में ले रहे हैं, एरिया को वन या तो एरिया वन कर दो पहले, अगर आपको एरिया की टेंशन नहीं रखनी है तो एरिया को वन कर दो, है ना, ठीक है। तो अपन चाहते हैं यहाँ पे एरिया को वन कर सकते हैं, तो ये एरिया वन करेंगे ना तो आपका इस चीज को चाहो तो वन कर दो, तो ये हो जाएगा फोटोन पर यूनिट टाइम, है ना, इस एरिया को वन कर दो। तो अब ये जाएगा I lambda upon H C into point eight. इसके बाद अब इसमें केवल प्योर कैलकुलेशन बची हुई है, आपको केवल अब कैलकुलेशन करके अपने आंसर तक पहुँचना है। तो कैलकुलेशन करेंगे तो देखो आई की वैल्यू कितनी गिवन है, टेन पावर माइनस एट, लैम्डा कितना है three sixty five, ten to the power minus nine, H कितना हो जाएगा, एच हो जाएगा इस केस में, अ, six point six two ten power minus thirty four, और उसके बाद आपके पास C three into ten power eight, और ये हो जाएगा पॉइंट एट। तो फाइनली आपका जो आंसर बनेगा इसमें, अब देखो वापस अगेन ऑप्शन में वैल्यू तो सब में सेम ही है ना, आपको तो केवल पावर क्रॉस चेक करनी है, तो इसमें सॉल्व करने पे आपका आंसर आएगा फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है। तो ये तो हो गया, नोट कर लो बेटा एक बार इसको, है ना, वीडियो पॉज करके। अब उसके बाद अपन आते हैं हमारे कि मैक्सिमम एनर्जी जो फोटो इलेक्ट्रॉन्स को मिलेगी वो कितनी होगी, है ना। तो मैक्सिमम एनर्जी के लिए देखो आप क्या करोगे, है ना, काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम कैसे लिखते हैं अपन, energy of photon minus work function. Photon की एनर्जी कैसे लिखोगे आप, अब देखो आपको यहाँ पे 12,400 मैं लैम्डा आपको ये मीटर में दिया हुआ है, तो इसको मैं ऐसे करता हूं thirty six, uh, three six five zero into ten power minus ten ऐसे लिख दूं, मतलब कितना हो जाएगा three six point five zero angstrom. तो एंगस्ट्रॉन्ग में जो आ रहा है, अ, sorry three six point five zero नहीं आएगा ना, पचास आएगा ये तो, तो ये आएगा थ्री सिक्स फाइव जीरो एंगस्ट्रॉन्ग। इस वैल्यू को यहां डालो, माइनस फाइव कितना है वन पॉइंट सिक्स आ गया। तो अब इस केस में ये आ गया अपने पास कितना आएगा बारह चार सौ तीन सौ पैंसठ माइनस वन पॉइंट सिक्स। तो इसको जब आप सॉल्व करो ना, थ्री सिक्सटी फाइव से इसको डिवाइड करोगे तो ये आपके पास वैल्यू बनेगी थ्री पॉइंट थ्री नाइन, है ना, या थ्री पॉइंट फोर मान लेते हैं अप्रोक्सीमेटली। उसमें से वन पॉइंट सिक्स वर्क फंक्शन को माइनस करोगे तो आपका आंसर कितना हो जाएगा वन पॉइंट एट इलेक्ट्रॉन वोल्ट, जो कि अपना फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा फोर्थ का। ओके, तो ये अपना यहाँ पे इजीली फोर्थ क्वेश्चन बन रहा है, नोट करें यहाँ तक। उसके बाद हम आते हैं हमारे सेक्शन नंबर बी पे, जिसमें हम बात करने वाले हैं एमसीक्यूज की more than one correct choice पे। तो आपको एक स्क्रू गेज गिवन है, इसके 50 डिवीजन हैं और इसमें आपको यूज करने से पहले ऑलरेडी 4 यूनिट्स का आपको जीरो एरर दिया हुआ है ना। मतलब बिना यूज करे अगर मान लो कोई रीडिंग आ रही है तो उसको अपन जीरो एरर बोलते हैं, है ना। और ये बोल रहे हैं कि एक टोटल रोटेशन अगर आप दोगे तो कितना इसमें रोटेशन पे मेन स्केल में कितना डिस्प्लेसमेंट आ रहा है, पॉइंट फाइव एम एम का। तो देखो यहाँ पे पिच कितना दिया हुआ है, पॉइंट फाइव एम एम, ये तो हो जाएगा पिच। दूसरी चीज होती है number of division on circular scale, है ना, कितने डिवीजन है इसमें, कितने डिवीजन होते हैं सर्कुलर स्केल में, 50 दिए हुए हैं। तो इसका लीस्ट काउंट कितना होगा, लीस्ट काउंट हो जाएगा point five M M divide by fifty. तो इससे कितना आ जाएगा मेरे पास, इसको मैं माइक्रोमीटर में कन्वर्ट करता हूं तो मैं इसको 500 माइक्रोमीटर डिवाइड बाय 50 कर दूं तो ये कितना आएगा, 10 micrometre. This is the least count. तो अपना पहला ऑप्शन सही आ गया, है ना। दूसरा देखो ये जो दिया हुआ ना कि 4 रोटेशन ऑलरेडी आगे है वो, इसका मतलब 4 तो ऑलरेडी रीडिंग में आ रहा है, मतलब ये पॉजिटिव जीरो एरर है ना, और पॉजिटिव जीरो को अपन माइनस करते हैं तो पॉजिटिव जीरो एरर कितनी आ जाएगी। देखो बिना रीडिंग के जो जीरो एरर, बिना मेजरमेंट के भी अगर कोई रीडिंग आए, बिना कोई ऑब्जेक्ट रखे भी कोई रीडिंग आए, उसको बोलते हैं जीरो एरर का मेजरमेंट। कैसे करोगे आप, आ, कितनी है इसकी रीडिंग, 4, और उसको मल्टीप्लाई कर दो 10 माइक्रोमीटर से। भाई एक डिवीजन सर्कुलर स्केल का 10 माइक्रोमीटर के बराबर, तो चार डिवीजन कितने हो जाएंगे, 40 माइक्रोमीटर, तो ये हो जाएगा 40 माइक्रोमीटर की एरर, और 40 माइक्रोमीटर की एरर तो कितना हो जाएगा, zero error is 0.04 mm। Okay, तो अपना इसका option number first, third, fourth तीनों इसमें करेक्ट हो जाएंगे। ओके, फिर इसका आते हैं हम हमारे सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन में आपको रेजिस्टेंस का कॉम्बिनेशन दिया हुआ और आपको इसमें एरर बतानी है, ठीक है। तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, जब आप आ, इनको सीरीज में जोड़ोगे, है ना, पहले देखो आप ये देखो कि इसमें एरर कितनी दी हुई है, पॉइंट फोर जो है वो 4 का एब्सोल्यूट एरर इसमें दिया हुआ कि पॉइंट फोर की प्लस माइनस की एरर आप कर सकते हो। तो जब आप इनको जोड़ोगे तो जोड़ते वक्त याद रखना अपन एरर का भी कॉम्बिनेशन कर देते हैं ना, तो चार चार सोलह और पॉइंट फोर पॉइंट फोर मिला के कितनी एरर आएगी, पॉइंट सॉरी चार चार आठ हो जाएगा ना, प्लस माइनस पॉइंट एट की एरर आ जाएगी, है ना। तो इस केस में आपका आंसर क्या रहेगा, eight plus minus point four. तो सिंपल सिंपल आपको जोड़ना है, एरर भी जोड़नी है और वैल्यू भी जोड़नी है, है ना, एडिशन के वक्त तो, है ना। इवन सब्सट्रैक्शन के वक्त क्या होता है, वैल्यू माइनस होती है लेकिन एरर फिर भी जुड़ती है, ये तो आपको पता ही है ना। तो या दूसरा मैं ऐसे लिख देता हूं कि delta R one plus delta R two, point four इसकी एरर, पॉइंट फोर इसकी एरर, तो मैक्सिमम एरर कितनी आएगी, पॉइंट एट, है ना। ये अपन साइड में इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब आया पैरेलल कॉम्बिनेशन के लिए। पैरेलल कॉम्बिनेशन के लिए देखो अपन क्या करते हैं, वन अपॉन आर बराबर one upon R one plus one upon R two. अब बेसिक तरीका जो होता है ना वो होता है डिफरेंशिएशन का। तो इस पूरी इक्वेशन का डिफरेंशिएशन करो, करोगे तो क्या आएगा, वन अपॉन आर का हो जाएगा minus one upon R square और आर का D R minus D R upon R one square plus में ये अपनी जगह minus D R upon R two square. तो डी आर कितना हो जाएगा इस केस में, देखो डी आर हो जाएगा अपने पास डी आर, ये तो हमें बताना है ना, तो डी आर तो हमें बताना है, तो इसको तो अपन डी आर ही लिख देते हैं, माइनस माइनस सब कट जाएंगे, आर स्क्वायर। देखो पहले आर पैरेलल निकालो, आर पैरेलल कितना आएगा इसमें, R one R two upon R one plus R two, ये आएगा दो, तो यहां लिखो दो का स्क्वायर, ये कितना आएगा पॉइंट फोर अपॉन चार का स्क्वायर, पॉइंट फोर अपॉन चार का स्क्वायर। सॉल्व करने से आपको इसमें जो वैल्यू मिलेगी डी आर वो कितनी मिलेगी, चार point eight by sixteen, point eight by sixteen into चार, तो ये हो जाएगा पॉइंट टू, तो मेरा ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो ये आपका सेकंड फोर्थ आंसर। इसके बाद अपन बात करते हैं हमारे थर्ड क्वेश्चन की। थर्ड क्वेश्चन में आपको, चलो एक बार इसको नोट करो पहले तो। अब थर्ड क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है कि एक फोटोन जो है, है ना, उसकी एनर्जी 4.25 इलेक्ट्रॉन है, वो मेटल सरफेस ए पे स्ट्राइक करता है, फोटो इलेक्ट्रॉन की एनर्जी जो है वो टी ए है, ठीक है। चलो तो अपन यहाँ पे बिल्कुल इक्वेशंस बनाते जाते हैं। एनर्जी जो ए की आएगी वो आएगी phi A plus kinetic energy A के केस में कितना दिया हुआ बेटा 4.25 phi A plus T A, पहली इक्वेशन। दूसरी इक्वेशन क्या दिया हुआ है कि, और de Broglie wavelength lambda A given है, ठीक है। दूसरे केस में आपको दिया हुआ है कि मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी जो है वो बी के लिए जब आपने 470 4.70 का फोटोन डाला तो बी पे, तो उसकी जो फोटोन की एनर्जी थी वो थी टीबी।
दो इक्वेशंस, ठीक है। अब इसके बाद आपको रिलेशन गिवन है कि टी बी जो है वो टी ए से 1.5 कम है। टी बी कैसे निकालोगे? टी बी हो जाएगा मेरे पास 4.70 माइनस ऑफ फाइव बी, ये हो जाएगा 4.25 माइनस फाइव ए माइनस 1.5, तो कितना हो जाएगा ये? आप माइनस करोगे इसको तो ये अपने पास आ जाएगा, पहले तो आप इसको माइनस करो तो फोर वन पॉइंट फाइव माइनस हो जाएगा ना इसमें, ये जुड़ेगा तो आपके पास पॉइंट फोर फाइव तो इधर बचेगा, प्लस वन पॉइंट फाइव इधर बच जाएगा, ये हो जाएगा five B minus of five A, इतने आएगा ना ये? तो ठीक है, point four five plus one point five बिल्कुल ठीक है। अब इसमें आपको डी ब्रॉगली वेवलेंथ के बारे में भी कुछ दिया हुआ है कि डी ब्रॉगली वेवलेंथ जो है वो इतना है, ठीक है। तो डी ब्रॉगली वेवलेंथ को देखो यहाँ पे, de Broglie wavelength lambda B जो है वो ट्वाइस ऑफ लैम्डा ए है, है ना। डी ब्रॉगली वेवलेंथ आप कैसे निकालते हो? किसी भी इलेक्ट्रॉन को जो आप एक्साइट करोगे तो उसकी जो वेवलेंथ या एनर्जी होगी उसको अपन यूज करते हैं ना। तो कैसे लिखते हैं? डी ब्रॉगली वेवलेंथ का फॉर्मूला होता है 12.27 अपॉन एक्सेलरेटिंग वोल्टेज। तो एक्सेलरेटिंग वोल्टेज जो है आप वो लिख दोगे यहाँ पे। अब याद रखना जितनी इनकी एनर्जी आती है उतना इनका एक्सेलरेटिंग वोल्टेज भी, अ, उसी रेशियो में होता है ना। तो जितना ज्यादा एक्सेलरेटिंग वोल्टेज उतनी कम वेवलेंथ। तो लैम्डा बी अगर ट्वाइस ऑफ है, इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ डेल्टा वी बी है ना, वो इनवर्स में आएगा ना, तो, तो याद आएगा one upon delta V B. ध्यान रखना स्पीड नहीं है, एक्सेलरेटिंग वोल्टेज है, is twice of one upon root of delta V A. तो कितना हो जाएगा delta V A is 4 times of delta V B. अब एक्सेलरेटिंग वोल्टेज अपन कैसे लिखेंगे? एक्सेलरेटिंग वोल्टेज लिखने के लिए मेरे पास यहाँ पे, या काइनेटिक एनर्जी की बात कर लेते हैं ना, काइनेटिक एनर्जी के टर्म्स में लिख सकते हैं ना अपन। तो काइनेटिक एनर्जी एक्सेलरेटिंग वोल्टेज के टर्म्स में आती है, इसका मतलब टी ए बराबर फोर टी बी। ये मेरे पास एक और इक्वेशन आ जाएगी, ठीक है। इसको मैं तीसरी इक्वेशन देता हूं। और एक और रिलेशन क्या दिया था अपने पास, टी ए बराबर T B equals to this. तो एक बार तो मैं इन दोनों इक्वेशंस को काम में लेता हूं, थोड़ी देर के लिए इसको हटाते हैं अपन। तो देखो टी बी की जगह टी बी रख दो, फोर टी बी रख दो, माइनस वन पॉइंट फाइव रख दो, तो इससे टी बी कितना हो जाएगा, five T B is, sorry three T B is one point five तो टीबी कितना आ जाएगा 0.5। टीबी अगर 0.5 है तो टीए कितना हो जाएगा, इसका मतलब टीबी अगर इतना है 0.5 तो टीए आएगा 2, तो टीए 2 आ जाएगा, टीबी तो गलत आ रहा है इसमें। अब इसमें टीए अगर आपको पता लग गया 2, तो इससे फाइव ए कितना हो जाएगा, फाइव ए हो जाएगा 4.25 माइनस ऑफ टीए, मतलब कि 4.25 माइनस में 2, तो कितना हो जाएगा 2.25। तो 2.25 मेरे पास आ जाएगा ए का वर्क फंक्शन। बी का वर्क फंक्शन देखते हैं, फाइव बी कितना आ जाएगा 4.7 माइनस टी बी, तो 4.7 माइनस में वन पॉइंट, अ, सॉरी, पॉइंट फाइव, तो कितना आ जाएगा 4.2, तो 4.2 ये मेरा सेकंड ऑप्शन इसका आ जाएगा। तो इसमें मेरे पास फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों सही है। टीबी जो इन्होंने गलत दिया ऑप्शन में, टीबी एक्चुअल में 0.5 आएगा, है ना। तो एक सिंपल सा क्वेश्चन है, ये भी ज्यादा टफ नहीं है, बस डी ब्रोगली कंसेप्ट मिक्स होके आया है। और ध्यान रखना मॉडर्न PHYSICS के जो क्वेश्चन आते हैं ना एग्जाम में, वो जनरली मिक्स्ड कंसेप्ट के आते हैं, या तो डी ब्रोगली वेवलेंथ को मिक्स कर देंगे या किसी और कंसेप्ट को मिक्स कर देंगे, है ना। JEE एडवांस लेवल की बात करूँ मैं करता हूँ। तो ये अपना थर्ड क्वेश्चन होता है, नोट करें एक बार इसको, स्क्रीनशॉट ले लें इसका एक बार। आगे बढ़ते हैं हम हमारे फोर्थ क्वेश्चन पे। तो फोर्थ क्वेश्चन में आपको चार एटम गिवन है, H, H E plus, L I two plus, ground state में है, L one, L two, L three इनके मैग्नीट्यूड्स हैं। तो आपको बताना है कि, अ, एंगुलर मोमेंटम के मैग्नीट्यूड है, तो आपको बताना है कि इनमें रिलेशन क्या होगा। देखो हमें एंगुलर मोमेंटम में जो बोर थ्योरी लगती है ना, सेकंड पोस्टुलेट क्या कहता है कि किसी भी इलेक्ट्रॉन का एंगुलर मोमेंटम एमवीआर जो होता है वो N H upon two pi होता है, irrespective of its atomic number, है ना। एटॉमिक नंबर चाहे कुछ भी हो, एन पे डिपेंड करेगा, एटॉमिक नंबर पे डिपेंड नहीं करेगा कौन, एल। अब यहाँ सभी के लिए ग्राउंड स्टेट में बोल दिया। ग्राउंड स्टेट का मतलब क्या हो जाता है, ग्राउंड स्टेट का मतलब एन इक्वल्स टू 1, है ना, फॉर ऑल। तो इसका मतलब ये हो गया L one, L two, L three, तीनों सेम आएँगे और कितना आएगा 1 into H upon two pi, क्योंकि सभी का इलेक्ट्रॉन जो है वो ग्राउंड स्टेट में, तो ये हो जाएगा तीनों इक्वल। तीनों इक्वल है तो ये लेस देन ग्रेटर देन का तो कोई मतलब ही नहीं है, तो गलत हो जाएँगे ना, ये गलत हो जाएँगे। फिर अपन को ये पता है कि एल वन भी एल है, एल टू भी एल है, तो टू एल, तो देखो इक्वेशन तो मैच कर ही रही है ना, इसका मतलब ये फोर्थ भी सही है, फर्स्ट और फोर्थ दोनों इसके सही ऑप्शन हो जाएँगे। इसके बाद आते हैं हम यहाँ पे फिफ्थ क्वेश्चन पे।
फिफ्थ क्वेश्चन में आपको ग्राउंड स्टेट से first excited state, first excited state का मतलब होता है n इक्वल्स टू जीरो से, सॉरी n इक्वल्स टू वन से टू में जाना। यहां पे इसकी एनर्जी कितनी थी, माइनस में thirteen point six, ten point two का गैप होता है तो इधर कितना बचता है माइनस में थ्री पॉइंट फोर। ध्यान रखना माइनस थ्री पॉइंट फोर इसकी टोटल एनर्जी होती है, मतलब कि काइनेटिक एनर्जी जो है वो इसका डबल इतनी होगी थ्री पॉइंट फोर, पोटेंशियल एनर्जी इससे डबल होगी यानी कि सिक्स पॉइंट एट। यहाँ काइनेटिक कितनी थी, इतनी ही, बस पॉजिटिव में आएगी, और पोटेंशियल कितनी थी इससे डबल यानी कि ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू माइनस में। अब देखो पोटेंशियल एनर्जी में क्या हुआ, इंक्रीमेंट, तो काइनेटिक एनर्जी तो डिक्रीज हुई, काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज थोड़ा ना होगी, काइनेटिक एनर्जी तो डिक्रीज हुई ना, पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज हुई क्या, नहीं, हाँ बिल्कुल पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज हो रही है। एंगुलर मोमेंटम में चेंज कितना आएगा, देखो एंगुलर मोमेंटम एल इनिशियल कितना था one h upon two pi, L final कितना है और two h upon two pi, तो difference in angular momentum delta L कैसा आ जाएगा two minus one h upon two pi यानी कि h upon two pi. Value डालो six point six two ten power minus thirty four, almost six point two eight, तो ऑलमोस्ट उतने आएगा, माइनस थर्टी फोर के आसपास अपना ऑप्शन बन जाएगा। ये अपना फोर्थ ऑप्शन भी करेक्ट। तो फिफ्थ का मेरा फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ तीनों ऑप्शन करेक्ट आ जाएंगे। ओके बच्चों, नोट करें एक बार इसको। फिर आते हैं हम हमारे सिक्स्थ क्वेश्चन पे। सिक्स्थ क्वेश्चन में देखो आपको एक पर न्यूक्लियन बाइंडिंग एनर्जी का जो ग्राफ गिवन है वो इस तरह का एक हाइपोथेटिकल ग्राफ गिवन है। एक्चुअली ऐसा नहीं होता है, कल दिया हुआ है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे है ना, देखो पहले लिख देना एज्यूम, तो एज्यूम का मतलब आपको इस तरह का ग्राफ जो है वो मानना है, ऐसा एक्चुअल में होता नहीं है पर मान लेना है, ठीक है। तो मानने में तो कोई जान नहीं रहा अपना। अब इन्होंने बोला है कि फर्स्ट ऑप्शन देखो होता क्या है, जो हल्के न्यूक्लियस होते हैं ना वो इस स्टेबल रेंज में आना चाहेंगे, भारी न्यूक्लियस भी इसी रेंज में आना चाहेंगे। तो हल्के न्यूक्लियस क्या करते हैं, जैसे मान लो अपने पचास से कम नंबर वाले कोई भी दो न्यूक्लियस लिए, मान लो मैंने एक फोर्टी नाइन ले लिया और दूसरा ही मैंने फोर्टी नाइन ले लिया, ये दोनों अगर जुड़ भी जाते हैं तो इनका टोटल मास नंबर कितना होगा, नाइनटी एट। नाइनटी एट के बाद भी क्या है, हंड्रेड के ऊपर निकले क्या? नहीं भाई, जुड़ने का मतलब ये होता है कि जुड़ने के बाद मास नंबर जो नया आए ना कॉम्बाइंड न्यूक्लियस का, वो उतना होना चाहिए कि स्टेबल रेंज में आ जाए। तो कम से कम आपको सौ के ऊपर निकलना पड़ेगा। अब सौ के ऊपर टोटल लाना है तो कम से कम एक वैल्यू को तो पचास के ऊपर होना पड़ेगा ना भाई। या तो आप ऐसे करो कि आप 58 और 45 इनको जोड़ो, तब जाके आप ग्रेटर देन 100 निकलोगे। लेकिन आप 100 के ऊपर तब निकलोगे जब दोनों वैल्यू में से कम से कम एक वैल्यू तो 50 के ऊपर हो। अगर दोनों ही 50 से कम है तो क्या रेंज स्टेबल रेंज में आप आओगे क्या? नहीं। तो स्टेबल रेंज में जब न्यूक्लियस जाता है तभी एनर्जी रिलीज होती है। यहां तो स्टेबल रेंज में नहीं आ रहा है ना, इसका मतलब एनर्जी रिलीज नहीं होगी। दूसरे की बात करते हैं, दूसरा उस रेंज में आ रहा है कि जो 51 से 100 वाले हैं वो दो न्यूक्लियस जब जुड़ेंगे तो ऑब्वियसली बात है स्टेबल रेंज में आएंगे। और स्टेबल होने का मतलब ही क्या होता है कि न्यूक्लियस जब रिलीज, अ, जुड़े तो कुछ एनर्जी रिलीज होनी चाहिए। एनर्जी जितनी कम होगी उतना ही सिस्टम ज्यादा स्टेबल होगा, इसलिए सेकंड ऑप्शन सही हो गया अपना। 100 से 200 वाले कुछ नहीं करेंगे क्योंकि वो पहले ही स्टेबल हैं, ठीक है। तो ये बोल रहे हैं कि ये ब्लॉक, अ, टूटेंगे, बिल्कुल नहीं टूटेंगे, टूटेंगे तो 200 के ऊपर वाले, ये तो पहले से स्टेबल थे, इनको क्यों टूटने की जरूरत है भाई। तो ये तीसरा गलत हो गया। चौथे बात है fission of nucleus lying in mass range 260 will release, बिल्कुल सही बात है। आप जब इस रेंज में, अ, मास डीके करवाओगे, मान लो 260 से आपने दो हिस्से बनाए तो एटलीस्ट कम से कम 130 130 बनेंगे, है ना, या इसके आसपास थोड़ा बहुत ऊपर नीचे, तो दोनों 100 से 200 की रेंज में आएंगे ना, इसका मतलब तो मेरा ये फोर्थ ऑप्शन जो है वो सही बन जाएगा। तो मेरा आंसर इसमें आ जाएगा सेकंड और फोर्थ। कोई कंफ्यूजन इसमें किसी को, है ना, बिल्कुल सही बात है, यहां तक कोई कंफ्यूजन? तो ये नोट करें अपना, ये सेक्शन एमसीक्यू वाला भी कंप्लीट होता है। अगला आता है हमारा बच्चों सेक्शन सी, जिसमें आपको यहाँ पे, अ, न्यूमेरिकल वैल्यू वाले क्वेश्चंस गिवन है। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन जो है वो इसके लिए बोरॉन के लिए कितना दिया आपको 8, और इसमें टोटल कितने न्यूक्लियॉन है 10, तो इसके लिए टोटल एनर्जी कितनी आ जाएगी, इसके लिए आएगी माइनस एट इंटू टेन यानी कि माइनस एटी। फिर इसके लिए एनर्जी कितनी आएगी, टोटल बाइंडिंग एनर्जी ये आ जाएगी अपने पास minus seven point five into eleven, ये आ जाएगी एटी टू पॉइंट फाइव। अब देखो ये बोल रहे हैं energy required to remove neutron from this. अब इससे एक न्यूट्रॉन हटाना है हमें, मतलब इसकी एनर्जी बढ़ानी पड़ेगी ना, कितनी बढ़ानी पड़ेगी भाई, एक न्यूट्रॉन हटाओगे मतलब आप इसको कन्वर्ट कर रहे हो इसमें, तो आपको इसमें कितना ऐड करना पड़ेगा बेटा, 2.5 ऐड करना पड़ेगा। 2.5 जब ऐड करोगे तो आपका ये 80 हो जाएगी, मतलब आप एक न्यूट्रॉन को हटा भी दोगे और साथ में इस रेंज की एनर्जी आपको लानी है। तो इसका मतलब अपना आंसर क्या आ जाएगा 2.5। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो इसमें 2.5 को अरेंज कैसे करना है, आप देखो 2.5 को अपन ऐसे लिखेंगे, 2.5 बराबर 25 डिवाइड बाई 10, तो n क्या आ जाएगा, दिस इज n, ठीक है, 25 अपना आंसर आ जाएगा। आते हैं हम सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन में आपको बोला है कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशन जिसकी फ्रीक्वेंसी है पोटेशियम टारगेट पे फॉल होता है, तो फोटो इलेक्ट्रॉन को स्टॉप कर सकते हैं अपन, रिटार्डिंग पोटेंशियल कितना लगा रहे हैं 0.6 का, है ना। तो इस केस में एनर्जी equals to work function plus EVS, यही होता है ना। तो energy equals to work function plus point six electron volt, है ना। ई की जगह ई और वीएस की वैल्यू कितना है, ये वीएस ही तो दिया हुआ है। फ्रीक्वेंसी रेडिएशन की इंक्रीज करते हैं टेन परसेंट से, है ना। देखो टेन परसेंट से अगर आप ये इंक्रीज करते हो, आपने इसको वन पॉइंट वन कर दिया इसका मतलब, तो वर्क फंक्शन तो उतने रहेगा ना, केवल ये जो एक्स्ट्रा है वो यहां आ जाएगा, तो वी एस डैश मान लेता हूं इसको मैं, ई वी एस डैश, है ना। तो आपने बोला है कि इसमें आ, अच्छा इसकी वैल्यू दे रखी है पॉइंट नाइन दे रखा है इसको, है ना, कि आपने अगर इसको करा तो ये पॉइंट नाइन जो है वो तो पॉइंट नाइन हो गया यहाँ पे। अब देखो दोनों को माइनस करो, ऐसा करो one point one minus one E, है ना, इसको इक्वेशन वन नाम दे दो, इसको इक्वेशन टू। अपन क्या कर रहे हैं, टू में से वन को माइनस कर रहे हैं, तो कितना आ जाएगा, फाइव से फाइव कटेगा, point nine minus point six EV, तो पॉइंट वन ई ये कितना आएगा, पॉइंट थ्री ईवी, ई से ई नहीं, ई से ई नहीं कटेगा ना, तो ई कितना आ जाएगा अपने पास तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये तो अपना एनर्जी आ जाएगी तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट में सब आप ये फाइव निकालना है, तो ई माइनस पॉइंट सिक्स कर दो, तो कितना आ जाएगा टू पॉइंट फोर ईवी। तो टू पॉइंट फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इसको वापस वो एक्स बाई टेन के कंपैरिजन में लिखोगे तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी फोर बाई टेन, तो अपना आंसर कितना हो जाएगा, एक्स की वैल्यू ट्वेंटी फोर, ये आपका आंसर बन जाएगा इसका। फिर उसके बाद अपन बात करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन की। एक बार आप इसको नोट करें बच्चों। थर्ड क्वेश्चन में कोबाल्ट, जिसका एटॉमिक नंबर 27 है, इसको आप बॉम्बार्ड करते हो, इलेक्ट्रॉन्स की बॉम्बार्डिंग इस पे करते हो, तो कैरेक्टरिस्टिक्स वेवलेंथ जो आपको मिलती है वो एक सेकेंड वीक कैरेक्टरिस्टिक स्पेक्ट्रम भी इसमें मिलता है due to impurity of target. तो दोनों की के अल्फा वेवलेंथ आपको मिल रही है ना। के अल्फा वेवलेंथ के लिए आपको जो शील्डिंग कांस्टेंट लेना होता है वो वन लेना होता है, इन्होंने ऑलरेडी मेंशन कर दिया। तब यहाँ पे बात करेंगे अपन की एटॉमिक नंबर क्या होगा। अभी मैंने मेंस में भी इस चीज को समझाया था, मेंस वाले सेगमेंट में भी, कि z माइनस वन का स्क्वायर, इस पर डिपेंडेंसी आती है ना। तो अब इसमें आपको दोनों की, एक की तो टू टू फाइव दिया हुआ है पिकोमीटर में, एक की सौ पिकोमीटर दिया हुआ है, है ना। और इसका कोबाल्ट का कितना दिया है ट्वेंटी सेवन माइनस वन का स्क्वायर, और इसको कितना दिया हुआ है z माइनस वन, अपन मान लेते हैं इंप्योरिटी का। तो स्क्वायर अगर आप स्क्वायर रूट लोगे तो पंद्रह डिवाइड बाई दस z माइनस वन है ना, और ये कितना हो जाएगा 26, 26 का z माइनस वन कितना हो जाएगा 39, तो z कितना हो जाएगा 40। तो इसमें जो इम्प्योरिटी है उसका एटॉमिक नंबर कितना है 40 हो जाएगा। ओके, ये थर्ड क्वेश्चन। फिर आता अपने पास फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन में आपको बोल रहे हैं कि डीके कांस्टेंट जो इनके हैं और आपको इनिशियली इनके सेम नंबर ऑफ न्यूक्लियस दिए हुए हैं, then ratio of number of nuclei x1 to x2 after 1 by E। तो देखो n1 और n2 जो है वो अपन कैसे लिखेंगे, n naught e to the power minus lambda one t, n naught e to the power minus lambda two t। अब ये रेशियो इन्होंने कितना दिया 1 बाई ई, एन नॉट तो सेम थे तो कट जाएंगे, ई की पावर माइनस लैम्डा वन कितना है लैम्डा, और सॉरी लैम्डा नहीं टेन लैम्डा, टेन लैम्डा टी, और ये कितना है माइनस लैम्डा टी, तो ये कितना हो जाएगा e to the power nine lambda t. तो इसका मतलब nine lambda t is one, इसका मतलब one upon lambda t is nine. तो अपना आंसर क्या आ जाएगा इसका 9 आ जाएगा। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो ये अपने चार क्वेश्चन यहाँ के भी कंप्लीट होते हैं। आता है अपना सेकंड, इसमें आपको वापस सेक्शन डी में आपको वापस यहाँ पे नॉन इंटीजर वैल्यूज में आंसर देना है। तो आपको यहाँ पे परसेंटेज एरर पूछा है जेड का, तो सिंपल सा केस है ये तो कि जो डेल्टा जेड एरर होगी वो ट्वाइस ऑफ डेल्टा ए, फिर उसके बाद two by three times of delta B, half times of delta C, और साथ में, अ, three times of delta D. अब ए बी सी डी की परसेंटेज एरर आपको किस ऑर्डर में दिया हुआ है, two into two percent, two by three into one point five percent, one by two into two percent, three into point five percent. ठीक है, तो चार, वन पॉइंट फाइव और ये एक और ये एक और डेढ़, तो चार दो साढ़े सात परसेंट आपका आंसर बन जाएगा इसका। तो साढ़े सात परसेंट जो है इसका आंसर आ जाएगा आपका पहले क्वेश्चन का। ओके, फिर आते हैं हमारे अगले क्वेश्चन सेकंड पे। सेकंड में आपको यहाँ पे देखो इसमें एरर बताना है करंट की, है ना। तो देखो सबसे पहले आपको करंट की वैल्यू I दिया हुआ है thousand V by T minus one, कितना दिया हुआ है, सिक्स दिया हुआ है कि फाइव दिया हुआ है, फाइव मिली एम्पियर दिया हुआ है। तो फाइव, इस पूरी वैल्यू को अपन फाइव के इक्वल करें तो इस e to the power thousand V by T की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सिक्स, है ना। ऐसा मिली एम्पियर में चल रहा है, ठीक है। अब क्या करेंगे अपन, इसी इक्वेशन को डिफरेंशिएट करते हैं। तो डिफरेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा, डी आई बराबर, सबसे पहले ई की पावर का डिफरेंशिएशन सेम होता है, ये तो ई की पावर का थाउजेंड वी का डीवी और बाकी कांस्टेंट अपनी जगह है, वन का जीरो हो जाएगा, है ना। अब इसकी वैल्यू कितनी दी हुई है, इसकी वैल्यू है सिक्स मिली एम्पियर, मिली और लिख दो साथ में यहाँ पे, है ना। थाउजेंड अपनी जगह, वी कितना है, डीवी कितना है, पॉइंट जीरो वन, वोल्टेज की एरर दे रखी है ना, ये दे रखी है देखो, और साथ में आपको टेम्परेचर कितना है थ्री हंड्रेड, उससे डिवाइड भी तो करना है। कितना आ जाएगा देखो, ये आ जाएगा अपने पास दो जीरो से दो जीरो खत्म, तो कितना आ जाएगा बीस milli ampere into point zero one, that is two point two milli volt, sorry milli ampere, current की तो एरर है, तो पॉइंट टू मिली एम्पियर अपना आंसर बन जाएगा इसका। ओके, ये आ गया अपने पास सेकंड क्वेश्चन का आंसर। बिल्कुल सिंपल डिफरेंशिएशन। देखो जब भी एरर निकालना हो ना, हमेशा डिफरेंशिएशन किया करो, बेसिक तरीका होता है डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन मतलब ही होता है डिफरेंस, और एरर का मतलब भी डिफरेंस होता है, है ना। फिर आते हैं हमारे थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन में ना आपको एक पार्टिकल दिया हुआ है जो इस तरह से एक सेंट्रल पोटेंशियल फील्ड है। सेंट्रल पोटेंशियल फील्ड मतलब जो अपने फील्ड होते हैं वही है, बस आपको एक हाइपोथेटिकल फंक्शन गिवन है। तो इससे फोर्स कैसे निकालोगे, इसका डिफरेंशिएशन कर दो, कितना हो जाएगा you not are की पावर फोर, फोर और फोर माइनस वन, तो ये जाएगा फोर you not are की पावर थ्री। ये एक्चुअली मैग्नीट्यूड है ना, अपन खाली मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये तो आ जाएगा आपके पास फोर्स पहली इक्वेशन में। फिर यही फोर्स क्या करेगा, रिक्वायर्ड सेंट्रिपिटल फोर्स प्रोवाइड करेगा, तो ये हो जाएगा चार U naught R cube M V square R, यानी कि V square is directly proportional to R four, मतलब कि मैं बोल सकता हूँ V is directly proportional to R square. फिर अपन को यहाँ पे ना आर और एन में रिलेशन पूछा। देखो एम वी आर जो है ना, बोर का क्वांटम रूल अप्लाई करें तो N H upon two pi के इक्वल होता है। वी आर की कितनी पावर पे डिपेंड कर रहा है, आर स्क्वायर पे, तो वी की जगह मैं आर स्क्वायर लिखूंगा, एक आर यहां लिखूंगा, एक एम यहां लिखूंगा, N H upon two pi. वैसे अब ये सारा प्रोपोर्शनलिटी चल रहा है बस अब, क्योंकि मैंने वी एग्जैक्ट आर स्क्वायर नहीं है, कुछ प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट भी आ रहे हैं ना, तो इससे मुझे पता चल रहा है कि आर जो है वो एन की कितनी पावर पे डिपेंड कर रहा है, वन बाई थ्री पे। और वन बाई थ्री का मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन बाई थ्री को आप ऐसे लिख दो पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है, तो आपका आंसर बन जाएगा पॉइंट थ्री थ्री। फिर उसके आता अपना फोर्थ क्वेश्चन। तो ये सिंपल सा कंसेप्ट है जो कि अपन हाइपोथेटिकल कंसेप्ट पढ़ते हैं ना, बोर मॉडल अप्लाई करते वक्त, कभी ग्रेविटेशनल फील्ड पढ़ते हैं, कभी क्या पढ़ते हैं, तो वो कंसेप्ट यहाँ पे अपन ने अप्लाई किया। जब भी एनर्जी दिया जाए उससे फोर्स निकाल लो डिफरेंशिएशन करके। आता है अपना अगला फोर्थ में आपको रेडियोएक्टिव सब्सटेंस जो है वो डीके होता है one by sixteen of its initial value. देखो वन बाई सिक्सटीन तक आने में है ना, एन नॉट बाई सिक्सटीन को मैं लिखूंगा एन नॉट अपॉन टू की पावर एन, तो इसका मतलब एन कितना आया मेरे पास, चार, चार हाफ लाइफ लगेगी। इसका मतलब फोर इंटू टी हाफ, और ये टाइम कितना दिया आपको, अस्सी दिन, तो अस्सी दिन अगर इसकी हाफ लाइफ है तो एक हाफ लाइफ कितनी हो जाएगी बच्चों बताओ, बीस दिन। काफी इजी, बहुत इजी पेपर था आपका, है ना। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने पेपर काफी अच्छे से दिया होगा, है ना। सारे क्वेश्चन बहुत इजी थे और उम्मीद करता हूँ आपके बहुत अच्छे नंबर आ रहे होंगे। ओके बच्चों, thank you, all the best.